Hello friends, welcome to Quant Study. आज का हमारा चैप्टर है COMPLETING FIGURES, जो कि रीजनिंग का एक पोर्शन है और इसका आज हम करने जा रहे हैं पार्ट वन। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब करें। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। COMPLETING द FIGURES, इस चीज़ से आप एक चीज़ जज कर सकते हो कि हमें कोई फिगर दी गई होगी जो होगी इनकम्प्लीट और उसे हमें कंप्लीट करना होगा। तो इसी चीज़ को हम कहते हैं COMPLETING द FIGURE। जैसा कि आप क्वेश्चन में देख सकते हैं, आपके पास ये फिगर है, एक्स मार्क किया हुआ है जिसके नीचे, और इसको चार हिस्सों में डिवाइड किया गया है। तीन हिस्से इसमें से कंप्लीट हैं, चौथा हिस्सा हमें इस पैटर्न के हिसाब से बनाना है कि हमारी ये फिगर कंप्लीट हो जाए। ये चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, वन टू थ्री फोर, और इनमें से कोई एक ऑप्शन होगा जो इस फिगर को कंप्लीट करेगा। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे करना है। तो ये थी हमारी फिगर, हम इसे स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट करना शुरू करेंगे। सबसे पहले हमने ये दो पॉइंट्स जोड़ दिए तो हमारा अंदर वाला जो पोर्शन है वो कुछ कंप्लीट हमें दिखने लगा। ये पॉइंट जोड़ने के बाद हमारी जो ये वाली फिगर थी, बड़ी वाली जो डायमंड जैसे दिख रही है, ये भी हमें थोड़ी कंप्लीट लगने लगी। पर अभी भी ये फिगर कंप्लीट नहीं है। ये फिगर कब कंप्लीट होगी? जब हम इस पॉइंट से इस पॉइंट को जोड़ देंगे। अब हमें ये फिगर कंप्लीट लग रही है और अब हम सिर्फ इस रेड वाले पोर्शन पर ध्यान देंगे। तो हमारी फिगर इस डायग्राम ने कंप्लीट की है। तो ये डायग्राम हमें कहाँ मिल रही है? ये मिल रही है हमें फिगर टू में। तो फिगर टू हमारी अवेलेबल है ऑप्शन बी में, तो ऑप्शन बी है हमारा राइट आंसर। ऐसे ही इनकम्प्लीट फिगर को कौन सी डायग्राम कंप्लीट करती है, वही डायग्राम होगी हमारा आंसर, और इसे ही कहते हैं COMPLETING द FIGURE। आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन, एक्स मार्क किया हुआ है जिस डायग्राम को, वो डायग्राम इनकम्प्लीट है, चार हिस्सों में डिवाइडेड है, तीन कंप्लीटेड है, हमें फोर्थ वाला हिस्सा ढूंढना है। तो अब इस क्वेश्चन में मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन में पूरा पूरा क्वेश्चन डायग्राम बना के दिखाया, वैसे नहीं करेंगे। इस क्वेश्चन को हम सिर्फ ट्रिक के बेस पे कर लेंगे। आप एक बार चारों ऑप्शन देख लीजिए अच्छे से और इनमें से एक ऐसा पॉइंट ढूँढने की कोशिश कीजिए जो चारों फिगर्स में अलग है, ताकि हम सीधा उसी पॉइंट पे काम करें और हमारा सीधा रिजल्ट आ जाए। ठीक है, अब आते हैं हमारी फिगर पे। तो ये थी हमारी फिगर। अब इस फिगर पे ध्यान दीजिए, ये जो गोले गोले हैं, फिगर तो प्रॉपर है ही है अंदर, ये जो साइड में एक गोला, दूसरा गोला, तीसरा गोला, ये जो सेमी सर्कल्स हैं, ये इस डायग्राम का सबसे मेन पार्ट है। क्यों? क्योंकि जब हमने फोर्थ सेमी सर्कल वाला पॉइंट अपना पूरा किया तो हमने देखा कि ये सबसे नीचे आ रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा राइट एंड पे आ रहा है। तो कौन सी ऐसी फिगर है जहाँ पे ये सेमी सर्कल नीचे आएगा और राइट एंड पे आएगा? वो है ये फोर्थ नंबर वाली फिगर। ये फोर्थ नंबर वाली फिगर के अलावा ये सेमी सर्कल राइट एंड में और कहीं नहीं आ रहा। थर्ड में आ रहा है पर ऊपर की तरफ आ रहा है, पर हमें ऊपर की तरफ चाहिए ही नहीं, हमें चाहिए नीचे की तरफ। तो फोर्थ फिगर ही हमारा आंसर होगा और फोर्थ फिगर हमारी अवेलेबल है ऑप्शन सी में, तो ऑप्शन सी है हमारा राइट आंसर।
अब ये आया हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। एक डायमंड जैसी फिगर है और उसके अंदर थोड़े बॉक्सेस टाइप से हैं। एक्स मार्क किया हुआ है इस फिगर को जो कि इनकम्प्लीट है। हमें इन चार ऑप्शंस में से देख के बताना है कि फिगर को कंप्लीट कौन करेगा। तो चलते हैं इसकी डायग्राम पे। ये थी हमारे पास क्वेश्चन में डायग्राम अवेलेबल, इसे कंप्लीट करना है। तो सबसे पहले हमने इसका आउटर पोर्शन कंप्लीट किया, ये रेड लाइन दिख रही है आपको। नेक्स्ट हमने ये जो बॉक्स सा बना है इसको कंप्लीट किया। नेक्स्ट जो इनर डायमंड था हमने उसको कंप्लीट किया और हमारी फिगर इसी के साथ कंप्लीट हुई। अब हम फोकस करेंगे सिर्फ रेड पोर्शन पे। ध्यान से देखिए इस फिगर को, ये ये दो पैरेलल लाइंस, ये दो पैरेलल लाइंस, ये दो पैरेलल लाइंस, ठीक है। तो ये फिगर हमें कहाँ दिख रही है? ये फिगर हमें यहाँ पर दिख रही है, है ना। तो हमारा ऑप्शन ए जिसमें हमारी फर्स्ट फिगर दिख रही है, जो हमारी इस एक्स वाली फिगर को कंप्लीट कर रही है, वही है हमारा आंसर। ये आया आज का फोर्थ और लास्ट क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में ये थोड़ी दिखने में कॉम्प्लिकेटेड सी डायग्राम है, ये दी हुई है और हमें इसे कंप्लीट करना है। अब इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, अपने चारों ऑप्शंस ध्यान से देखिए, कौन सी ऐसी चीज़ है जो जो हमें इस फिगर जो हमें इस फिगर को कंप्लीट करने के लिए ज़रूरी है। एक ही बार में ये हमारी फिगर कंप्लीट कर देगी बिना इसे कंप्लीटली बनाए। कौन सा ऐसा पॉइंट है, आपको ये चीज़ देखना है, ठीक है। अब मैं आपको डायग्राम पे ले आता हूँ, अगर आपने ऑप्शंस ध्यान से देख लिए हैं तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो सर्कल दिख रहा है, इनर सर्कल, वो हर डायरेक्शन से कट रहा है। हमारे फर्स्ट ऑप्शन में हमारा इनर सर्कल कट रहा है, आपको दिख रहा है, पर हमारे बाकी तीन ऑप्शंस में हमारा इनर सर्कल कहीं भी कट नहीं रहा। मैं आपको इसको थोड़ा जूम करके व्यू दिखा देता हूँ। यही था हमारी फिगर और यही वाला पोर्शन था हमारा आ, सर्कल का। इसको जब हमने जूम किया, देखा हमने सर्कल जो है हमारा इस पॉइंट पे भी कट रहा है, उस पॉइंट पे भी कट रहा है, इस पॉइंट पे भी कट रहा है, तो हमारे तीनों पॉइंट्स पे कट रहा है। तो हमारी जो चौथी डायग्राम होगी, जो हमारी अधूरी डायग्राम है, उसमें जो सर्कल का पोर्शन बनेगा वो भी कट रहा होगा और वो कट रहा है सिर्फ ऑप्शन वन में। तो हमारा ऑप्शन वन ही आ गया हमारा आंसर। हमने ये डायग्राम पूरी बनाई भी नहीं, उसके बावजूद भी ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। तो यही छोटी छोटी ट्रिक्स आपको ध्यान में रखनी है जो आपका time बचाएंगी कि आपको पूरी पूरी फिगर बनाने की ज़रूरत ना पड़े। कुछ क्वेश्चंस में आपकी पूरी आपको फिगर बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कुछ क्वेश्चन में हो सकता है आपको फिगर बनाने की ज़रूरत पड़े, तो पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। हर क्वेश्चन ऐसा नहीं आएगा कि आप सीधा एक ट्रिक लगा के या फिर थोड़ा ध्यान दे के कर लोगे, कुछ में आपको डायग्राम भी बनानी पड़ेंगी।
इसी के साथ हमारा COMPLETING FIGURES का फर्स्ट पार्ट ख़त्म होता है। अगर ये पार्ट आपको अच्छे से समझ आया तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम थोड़े और ऐसे क्वेश्चंस लाएंगे और उनमें भी देखेंगे कि किस क्वेश्चन में हम ट्रिक अप्लाई कर सकते हैं और किस क्वेश्चन को हमें डायग्राम के साथ बनाना है। ये चैप्टर बिल्कुल मुश्किल नहीं है, बहुत आसान सा चैप्टर है, आपको बस फिगर्स को कंप्लीट करना है एंड डन, आपका आंसर आपके सामने होगा।